फ्रैक्टल्स और फिबोनाची में इतनी पावर है कि ट्रेंड्स बिल्कुल एक्यूरेटली प्रिडिक्ट कर सकते हैं हम। इसी के बेसिस पे हमने हिस्ट्री में तीस हज़ार डॉलर का लेवल सपोर्ट बताया था और उसी के बेसिस पे हमने अभी करंटली फोर्टी थ्री थाउज़ेंड डॉलर्स का बिटकॉइन का प्राइस एज ए सपोर्ट बताया था। अब क्या दिखा रहा है वो ट्रेंड, आज हम फिबोनाची के माध्यम से आपको डिटेल में बताएंगे कि कब हम अपना बुल रन दोबारा कंटिन्यू करेंगे और साथ ही साथ वेल्स पे भी निगाह डालेंगे, जिन वेल्स को हम ट्रैक कर रहे हैं कि वो वेल्स क्या खरीद रही हैं। एथेरियम CARDANO के बारे में एज ऑलवेज बात करेंगे और साथ ही साथ बात करेंगे कि बाकी मार्केट का ट्रेंड किस तरफ जा रहा है। मेरा नाम है रोहित और क्रिस्टियानो के साथ मिलकर ये ग्लोबल कोलैबोरेशन हमने की है आपके लिए टेक्निकल एनालिसिस लाने के लिए, ताकि आपका फ़ायदा हो, आप कुछ सीखें। तो अभी कभी आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर आपको कुछ भी टेक अवे इस वीडियो से आता है। तो फटाफट से फोर आवरली फ्रेम पे बिटकॉइन से शुरू करते हैं before we get into the fractals and Fibonacci. Bitcoin जो है हमारे उस माया जाल वाले रेंज में ही घूम रहा है, जो हम पिछले पाँच छः दिन से आपको बता रहे हैं कि माया जाल है इस समय फोर्टी थ्री थाउजेंड डॉलर से लेकर फिफ्टी थ्री थाउजेंड के बीच में माया जाल है। जब तक हम उस लेवल को तोड़ नहीं देंगे। फिलहाल हमने आपको तीन दिन से बताया हुआ फोर्टी एट थाउजेंड का लेवल जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन रहा है, मल्टीपल टाइम्स फोर आवरलीज पे टच हो चुका है, ऊपर जाते हैं बट क्लोजिंग के टाइम तक हम नीचे आ जाते हैं और इसीलिए ये थोड़ा सा फॉलिंग वेज, अ, डिज़ाइन है जो कि बुलिश कहा जा सकता है। अगर हम इसको ब्रेक करते हैं तो डेफिनेटली हम फोर्टी एट थाउजेंड के अगले, अ, लेवल के ऊपर तोड़ देंगे, जिसके लिए फिर आगे हम अपने, अ, गोल्डन पॉकेट को टेस्ट करेंगे। जो हमारा ऑरेंज बॉक्स है ये गोल्डन पॉकेट है, the most important level in the bitcoin history. मैं आपको डिटेल में बताऊंगा क्यों, जो चैनल पे नए हैं जिनको पता नहीं है गोल्डन पॉकेट क्या होता है और पास्ट में इसकी क्या सिग्निफिकेंस रही है। यही कारण है कि जब हम अच्छे खासे बुल रन पे जा रहे थे सात सितंबर को, हमने इस गोल्डन पॉकेट से ऊपर रिजेक्शन पाई और इतनी बड़ी नोज डाइव लेके करीब करीब हम बीस पच्चीस परसेंट तक बिटकॉइन नीचे क्रैश हुआ। One of the biggest crash by value था ये जो सात सितंबर वाला था। ये बताएगा कि, अ, गोल्डन पॉकेट क्या होता है। सबसे पहले फिबोनाची सीरीज क्या होती है, स्विंग हाई से स्विंग लो के बीच में हम फिबोनाची खींचते हैं और जो गोल्डन पॉकेट का लेवल होता है वन पॉइंट सिक्स एट का लेवल, उस वो लेवल जो है वो लेवल कहलाता है, अ, गोल्डन पॉकेट और वो हमने ये ब्लू कलर में हाईलाइट कर रखा है जैसे आप देख सकते हैं। जब हमारे मार्केट का ये करंट बुल रन आया था बीस जुलाई से लेकर छः सितंबर तक, तो ये ऑलमोस्ट नॉन स्टॉप था, बट जैसे ही हमने गोल्डन पॉकेट को क्रॉस किया उसके बाद से एक प्रॉफिट बुकिंग प्रेशर कह लीजिए या एक पैनिक कह लीजिए वो आई और मार्केट जो है दोबारा से स्लो डाउन में चला गया। मार्केट अभी भी बियरिश नहीं है, अभी भी ट्रेंड ओवरऑल बुलिश है। ये चीज़ अगर हम एक घंटे के, अ, वन डे के, अ, फॉर्म में देख रहे हैं तो हमको लग रहा है कि थोड़ा सा स्नेक शेप पैटर्न है, बट ओवरऑल जो है अगर आप इसको जूम आउट करके देख लें, वीकली पे देख लें, तो बहुत ज़्यादा बुलिश मोमेंटम है। और मैं आपको एग्जाम्पल के साथ, हिस्ट्री के साथ वीकली बेसिस पे बताऊंगा। देखिए मैंने आपको कहा वीकली पे अगर आप देखें तो ट्रेंड नॉर्मल लग रहा है, छोटा सा हल्का सा एक कर्व आया है।
बट अगर आप वीकली पे देखें तो जब जब भी हमारी गोल्डन पॉकेट बनी है उसके बाद मार्केट में बहुत बड़ी डिसरप्शन आई है। मैं आपको धीरे धीरे करके पास्ट में लेके चलूँगा और एविडेंस के साथ दिखाऊंगा कि गोल्डन पॉकेट का जो जो स्टेज होता है 0.618 से लेकर 0.651 तक का, वो क्यों इतना क्रिटिकल होता है। जब जब मार्केट ने इसको अनडिस्प्यूटेडली क्रॉस किया है तब तक हम रुके नहीं हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम जुलाई 2019 से शुरू करते हैं। हमने गोल्डन पॉकेट हिट किया, बड़ा क्रैश आया उसके बाद। मैं आपको डराना नहीं चाहता हूँ, but golden pocket is very very critical level. हम वीकली फ्रेम पे अगर देखें, ठीक है, हमारा ये जुलाई 2019 वाला जो फ्रेम है, अगर हम 2015 में चले जाएं तो हम हमने बॉटम पे आए, बियरिश पैटर्न आया, उसके बाद हमने गोल्डन पॉकेट हिट किया, गोल्डन पॉकेट के बाद हल्का सा उसने करेक्शन किया, ठीक उसी तरीके से जैसा हमने लिया। देखिए सेम पैटर्न है, वैसी ही बड़ी सी लाल कैंडल बनी, बिल्कुल देख पा रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि ये अभी का ही ट्रेंड है और अभी हम नीचे की तरफ हैं। और उसके बाद जब हमने गोल्डन पॉकेट तोड़ी है, अगर आप देखें लाल कैंडल बिल्कुल उसी तरह का ट्रेंड था, तीस परसेंट गिरे, कम से कम दो तीन हफ्ते तक हम नीचे गिरते रहे और उसके बाद हमने अच्छी सी स्पीड पकड़ी और उसके बाद बुल रन बहुत पैराबॉलिक गई है। सेम चीज़ 2011 में हुई है। 2011 में हम पहले बेयरिश मार्केट में गए, अपना बॉटम टेस्ट किया, फिर हम गोल्डन पॉकेट को टेस्ट किए। गोल्डन पॉकेट के दौरान बड़ी सी रेड कैंडल बनी, एज ऑलवेज गोल्डन पॉकेट को टच होकर एक बार तो रेड कैंडल बनती है, 39% दोस्तों। तो आई थिंक हिस्ट्री बिल्कुल अपने आप को रिपीट कर रही है और मैं इसलिए आपको बताना चाहता हूँ कि गोल्डन पॉकेट 53,000 बिटकॉइन जो है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी एलिमेंट है यहाँ पर। ऑब्वियस सी बात है, पहले जब मार्केट छोटी थी तो क्रैश बड़े-बड़े आते थे, अब क्रैश रिलेटिवली छोटे हो रहे हैं, है ना। अब 10% भी आता है तो हम लोग हिल जाते हैं क्योंकि 10% में वैल्यू ज़्यादा होती है। पहले 30% में जो वैल्यू होती थी वो 10% में वैल्यू है। आ, ये वाला जो हमारे 7 सितंबर वाला जो लेटेस्ट हमारा क्रैश था 16% का था, बट वैल्यू वाइज जो है ये ज़्यादा था, करीब $8,000 का था, है ना। तो परसेंटेज वाइज कम हो बट वैल्यू वाइज जो है ये क्रैश उतने ही बड़े हैं। हमेशा गोल्डन पॉकेट पे आके मार्केट अपना स्वभाव टेस्ट करती है, देखती है बुल्स के अंदर कितना दम है, बुल्स के पास पैसा बचा भी है कि सिर्फ ऐसी हवा में भाग रहे हैं। वही हुआ, 20 जुलाई से लेकर 7 सितंबर तक हम लगातार आ रहे थे, गोल्डन पॉकेट पे क्रैश हुए और अब जो है गोल्डन पॉकेट को निहार रहे हैं, घूर रहे हैं कि प्लीज़ 53,000 क्रॉस कर दो। पर अगर 53,000 क्रॉस होता है, सेम वही पैटर्न है, देखिए गोल्डन क्रॉस बना, क्रैश आया, 2-4 हफ्ते साइडवेज गए, ज़्यादा नहीं जाता है। उसके बाद जो पैराबॉलिक रन आता है वो मैसिव ह्यूमंगस आता है। यही आपको दो बार हिस्ट्री में दिखा चुके हैं हम। तो ये चीज़ हमने करीब एक महीने पहले भी कवर की थी, इससे लोगों में काफ़ी पेशेंस आई थी कि ज़रूरी नहीं है कि हम अगर 2-3 हफ्ते मार्केट स्लो जा रही है, साइडवेज जा रही है, 47,000, 48,000 के आसपास घूम रही है, तो इसमें कोई डरने वाली बात है। ओवरऑल सेंटीमेंट बुल रन के बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव हैं हमें। आ, तो इसीलिए मैं आपको ये बताना चाहता था फटाफट से before we go to Ethereum and Cardano 2019 2012 her bar golden pocket as एक ट्रेंड ब्रेकर या ट्रेंड चेंजर बनी है। 2019 के दौरान अगर आप देखें तो थोड़ा सा एलोंगेटेड हो गया था, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हम 8-10 महीने तक साइडवेज जाते रहे गोल्डन पॉकेट को तोड़ने से पहले। तो ये कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता है कि ये वाली साइकिल में क्या हम उसी तरीके से कुछ महीनों तक साइडवेज जाते रहेंगे या एक अटेम्प्ट के साथ गोल्डन पॉकेट को ब्रेक कर लेंगे। मुझे लगता है कि दूसरा सिनेरियो होने के ज़्यादा चांस है। मुझे लगता है कि मार्केट में वैल्यू आएगी, वॉल्यूम आएगी, स्केरसिटी इतनी है, मार्केट में पैसा इतना है, ठीक है, तो ये हम गोल्डन पॉकेट को तोड़ेंगे जल्दी ही, होपफुली अक्टूबर के महीने में, और उसके बाद हम रुकेंगे नहीं। वेल्स तो एटलीस्ट यही दिखा रही हैं। हमारी जो फेवरेट वेल है, सबसे बड़ी वेल, उसको हम फॉलो कर रहे हैं। ऑलमोस्ट हर तीसरे दिन, हर दूसरे दिन वो 500 बिटकॉइंस, 200 बिटकॉइंस खरीद रही हैं। और दो, दोस्तों एक छोटी वैल्यू नहीं है, ये ऑलमोस्ट मिलियंस ऑफ डॉलर्स की बाइंग हो रही है। तो ये वेल जो है एक्यूमुलेट कर रही है, ये दिखाती है, ये वेल्स का सबसे बड़ा एड्रेस है। जो लोग चैनल पे नए हैं, जिनको नहीं पता, ये सबसे बड़ी वेल है बिटकॉइन की, जो फुल ऑन खरीदारी के मूड में, तो अच्छी बात है। आ, तो हम इस वेल को वॉच करेंगे आपके लिए और साथ साथ आपको बताते रहेंगे कि कब वेल जो है सेल करने वाली है। अगर हम इथेरियम के प्राइस पे चलें, आई थिंक एथेरियम ने हमारा ऑरेंज बॉक्स ब्रेक कर दिया, जो कि अच्छी खबर है। तो हमारा अगला जो टारगेट है, अगर बिटकॉइन अनलेस थोड़ा सा नेगेटिव जाता है तो इथेरियम को चार हज़ार डॉलर की तरफ बढ़ना चाहिए, होपफुली अक्टूबर के एंड से पहले ही। CARDANO हमारा वन ऑफ फेवरेट है, हमने CARDANO पे रिटायर रिटायर ऑन CARDANO की वीडियो बनाई थी, आप लोग को बहुत पसंद आई थी। हमें अच्छा लग रहा है देखिए कि CARDANO साइडवेज जा रहा है, क्योंकि स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के बाद ज़्यादातर बड़े इवेंट के बाद ज़्यादातर लोग प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, सेलिंग प्रेशर होता है, बट CARDANO में वैसा कुछ नहीं दिख रहा है। CARDANO एक्यूमुलेट हो रहा है, साइडवेज चल रहा है। और एक अच्छी चीज़ है मुझे जो देखने में लग रही है, अगर मैं लॉन्ग टर्म व्यू पे देखूँ, डेली पे देखूँ, तो जो इसका प्रीवियस हाई था मई का, अगर आप देखें करीब 2.3 डॉलर का, वो इसके लिए एक बहुत बड़ी सपोर्ट बन गया है। तो अगर प्रीवियस पीक आपका सपोर्ट बन जाए, जैसे आप देखें ऑलमोस्ट करीब पिछले 12-15 दिन से जब से स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट अनाउंस हुआ है, हमने जो प्रीवियस पीक को एज अ सपोर्ट बना के रखा हुआ है। ये इसलिए अगर आपको याद हो, मैं हमेशा बिटकॉइन के प्राइस के लिए भी कहता हूँ, जितना बिटकॉइन पैंतालीस हज़ार सैंतालीस हज़ार पे ज़्यादा टाइम बिताएगा, वो उसकी आने वाले टाइम पे ज़बरदस्त सपोर्ट बन जाएगी। जब हम पचहत्तर हज़ार से या अस्सी हज़ार से गिरेंगे, बिटकॉइन में क्रैश आएगा फ्यूचर में, तो ये वाले लेवल्स हमारे लिए अच्छा सपोर्ट बनाएंगे। CARDANO के साथ भी यही हुआ, पिछली बार भी इसने जब फरवरी 2021 में अपना पीक बनाया था, उसके बाद हम जब मार्च के बाद इसमें गिरावट आई थी तो यही पीक इसका सपोर्ट बन गया था। अगर आप देखें ये, ये पीक के बाद आ, हम यहाँ पे गिरे करीब अप्रैल में, और ये हमेशा इसका सपोर्ट बना। जो प्रीवियस हाई था वो कम से कम एक साल तक इसका, काफ़ी लंबे समय तक, ऑलमोस्ट छः महीने तक इसका एक अच्छा सपोर्ट बना रहा, 1.02 डॉलर का जो लेवल था, जो प्रीवियस स्विंग हाई था।
वही पैटर्न अभी बनता हुआ दिख रहा है, जो हमारा मई का जो प्रीवियस स्विंग हाई है, सत्रह मई का जो पीक है, वो अब इसके लिए एक सपोर्ट का रोल प्ले कर रहा है, जो कि अच्छी बात है। जिन लोगों ने उस समय लोज पे खरीदा था, जुलाई के लोज पे खरीदा था, वो लोग अभी भी अच्छे खासे प्रॉफिट पे हैं। इसका मतलब लॉन्ग टर्म में ये अपना बेस बहुत अच्छा तैयार कर रहा है। जितने लंबे समय तक ये साइडवेज जाता रहेगा, उतनी ही बड़ी इसमें उछाल आने के चांसेस बढ़ते रहेंगे। तो ये CARDANO होल्डर्स के लिए अच्छी खबर है। मैं पर्टिकुलरली CARDANO होल्ड कर रहा हूँ। मैं कश्मकश में था कि मैं CARDANO बेचूँ, प्रॉफिट बुक करूँ। जब स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट आया था, मैंने डिसाइड किया नहीं, स्टिक टू योर बेसिक और लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करके चलो। तो अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट किया तो बधाई। हमने रिटायर रिटायर ऑन CARDANO का वीडियो बनाया है, उस पर आप निगाह रखिए। अगला फटाफट से टीथर का कवर करते हैं। टीथर के बारे में कुछ फंड चल रहा है, बट अगेन मैं आपको डराना नहीं चाहता हूँ, बस ये बताना चाहता हूँ कि टीथर के प्राइस पे निगाह रखिए। अगर टीथर एक रुपये एक डॉलर से नीचे जाता है तो वो थोड़ा सा खतरे का संकेत होता है। अक्सर जाता नहीं है क्योंकि ये स्टेबल कॉइन है, ये डॉलर के अगेंस्ट पैग है, तो इसलिए इसको मूव नहीं करना चाहिए। बट टीथर के बारे में एक फंड चल रहा है जिसके बारे में मैं डिटेल में बताऊंगा आपको आने वाली वीडियोज़ में। अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आप इन लिंक से सब्सक्राइब कर सकते हैं। Lux Algo भी खरीद सकते हैं, थोड़ा महंगा है तो हम आपके लिए Lux Algo को रोज़ चेक करते हैं, आपको बताते रहेंगे। फटाफट से आपसे गिव अवे का क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं। आज हमने आपको CARDANO का एक प्रीवियस पीक का पॉइंट बताया था जो अभी फ़िलहाल उसके लिए एक सपोर्ट बन गया है। वो प्रीवियस पीक हाई क्या था जो अभी सपोर्ट बना हुआ है, आपको कमेंट करके बताना है। और सोमवार को हम अपने विनर का नाम अनाउंस करेंगे, तीन विनर्स का नाम अनाउंस करेंगे इनफैक्ट, और तीनों विनर्स को पच्चीस पच्चीस डॉलर यानी कि करीब दो दो हज़ार रुपये का इनाम मिलेगा। बाईनैंस स्मार्ट चेन के थ्रू आपके अकाउंट में डाल दिया जाएगा। तो कमेंट करके भी बताइए, वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों। एज ऑलवेज बहुत मेहनत लग रही है रिसर्च करने में, रोज़ टाइम निकाल के आपके लिए कंटेंट बनाने में, और, और भी एक वीडियो शाम के लिए बना रहे हैं, तो आप स्टिक रहिए चैनल पे और अपना प्यार देते रहिए। जय हिंद।